Breaking News आ रहा है CA new course के रिगार्डिंग में, तो प्लीज़ ध्यान से इस वीडियो को देख लीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, जिन भी स्टूडेंट्स का एग्जाम चल रहा है CA intermediate and CA final का स्टूडेंट्स प्लीज़ इस वीडियो को ना देखें, आप अपना एग्जाम का प्रिपरेशन करें। Because कि ऐसे भी स्टूडेंट्स होते हैं जिनका मई 24 नवंबर 24 में एग्जाम देना है या सीए एग्जाम नवंबर दिसंबर 23 में एग्जाम देना, उन स्टूडेंट्स को इसके रिलेटेड डाउट आता है। आज सुबह से ही स्टूडेंट्स इसके बारे में मुझसे पूछ रहे थे, तो प्लीज़ इस वीडियो में कोई भी स्टूडेंट्स निगेटिव कमेंट ना करे। निगेटिव कमेंट करोगे अपना टाइम बर्बाद करोगे कमेंट करने में। वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दिया, जिन भी स्टूडेंट्स का एग्जाम चल रहा है प्लीज़ अपने एग्जाम का प्रिपरेशन करें। और हाँ, ये जो मैं अपडेट करने वाला हूँ इंटरनल न्यूज है, आपको ऑफिशियल अनाउंसमेंट का वेट करना पड़ेगा। बाकी जिन भी स्टूडेंट्स को ऑफिशियल अनाउंसमेंट का अपडेट चाहिए तो वो प्लीज़ वेट करें और ये वीडियो को स्किप कर दे। अब बात कर लेते हैं इंटरनल न्यूज़ के बारे में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। CA new course के बारे में जो भी अपडेट आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर देगा, तो सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें, अभी तक कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया है CA new course के रिगार्डिंग में। जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होगा, आज मॉर्निंग में मैंने इंटरनल न्यूज़ के बारे में अपडेट किया था कि CA new course के बारे में एमसीए के द्वारा अप्रूवल मिल गया है CA new course को। कब से इंप्लीमेंट होगा इसके रिलेटेड 2 से 3 वीक्स के अंदर में आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। 10 टू 20 डेज के अंदर में ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को आ जाएगा। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा ये चैनल आपको सबसे पहले इन्फॉर्म कर देगा। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन था कि CA new course का क्या है इंटरनल न्यूज, कब से इंप्लीमेंट हो सकता है। जो भी इंटरनल सोर्स से न्यूज आ रहा है मैं आप लोगों को इन्फॉर्म कर रहा हूं कि ca foundation दिसंबर 23 का एग्जाम हो सकता है न्यू कोर्स में। इसके रिलेटेड आपको वेट करना होगा ऑफिशियल नोटिफिकेशन का। और जो भी ca foundation दिसंबर 23 के स्टूडेंट्स प्रिपरेशन करें, प्लीज अभी के हिसाब से आप लोग करंट कोर्स में ही पढ़ाई करें जब तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आता। आप लोग बहुत सारे स्क्रीनशॉट शेयर कर रहे थे तो मैंने सोचा इस पे डाउट क्लियर कर दे। आप लोग प्लीज पढ़ाई को स्टॉप ना करें। और सीए इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हो सकता है मई 24 नहीं तो नवंबर 24 से एप्लीकेबल हो सकता है, आपको इसके रिलेटेड भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन का वेट करना पड़ेगा। और सीए फाइनल का एग्जाम न्यू कोर्स में मई 24 से हो सकता है। इस सबके रिलेटेड आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन का वेट करना पड़ेगा। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। और CA intermediate, CA final नवंबर 23 के स्टूडेंट्स आपका करंट कोर्स में ही एग्जाम होगा। बाकी मई 24 के स्टूडेंट्स या नवंबर 24 के students CA intermediate final foundation current course में ही अभी पढ़ाई करे। CA intermediate and CA final का स्टूडेंट्स तो समझ में आता है, लेकिन CA foundation भी स्टूडेंट्स पूछते रहते हैं मई 24 एंड नवंबर 24 के स्टूडेंट्स कौन सा सिलेबस में होगा। आप लोग आराम से थोड़ा दिन वेट कर सकते हो। बाकी इस न्यूज के बाद मेरा यही कोशिश है कि आप लोग अपना पढ़ाई को स्टॉप ना करें, करंट सिलेबस में ही अभी पढ़े। जो इंटरनल न्यूज था मैंने शेयर कर दिया, हो सकता है ऐसा एप्लीकेबल, बट आपको ऑफिशियल अपडेट का वेट करना पड़ेगा। जल्द ही इसके रिलेटेड ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, जल्द ही गुड न्यूज आप लोगों को मिल जाएगा। आप लोग भी एमसीए का अप्रूवल का बहुत दिनों से वेट कर रहे थे, अब आपको एमसीए का अप्रूवल तो मिल चुका है, अब आईसीएआई का नोटिफिकेशन का वेट करना है। जब न्यू कोर्स का अनाउंसमेंट आएगा डिटेल में बात करेंगे क्या चेंजेस किया गया है। तो बस आप लोग चैनल के साथ बने रह सकते हो। और हाँ।
सीए न्यू कोर्स के रिगार्डिंग में कोई भी एडिशनल डाउट है प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखे, या तो मैं रिप्लाई कर दूंगा या नहीं तो नेक्स्ट वीडियो जब भी बनाऊंगा तो उस डाउट को क्लियर कर देंगे। और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। सबसे पहले यही चैनल आपको अपडेट करेगा, तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। और CA foundation जून 23 स्टूडेंट्स के बारे में छोटा सा अपडेट करना है कि Chartered Studies का जून 23 CA Foundation का लास्ट बैच टेस्ट सीरीज का आ चुका है। इसमें इनरोलमेंट करने का आखिरी डेट है आपको क्या 13 मई 2023 और आप लोगों का टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो जाएगा 16 मई से। बहुत ही छोटा सा इन्वेस्टमेंट में चारों पेपर का टेस्ट सीरीज आप लोग ले सकते हो। इस टेस्ट सीरीज में इनरोलमेंट कैसे करना डिटेल वीडियो मैंने बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी कोई टेस्ट सीरीज के रिगार्डिंग में एडिशनल डाउट है तो आपके स्क्रीन पे व्हाट्सअप नंबर शो कर रहा है, आप चाहो तो कॉल करके भी बातें कर सकते हो।